टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आज हम बात करेंगे एक अहम मुद्दे पर, पर्यावरण, जिसकी बात हर कोई करता है लेकिन उस पर शायद ध्यान बहुत कम ही लोग देते हैं। आज हम बात करेंगे पर्यावरण और हमारे स्वास्थ्य के बीच में क्या कुछ कनेक्शन है, हमारे पर्यावरण को बचाने की आखिर जरूरत क्यों है, पर्यावरण का हमारे स्वास्थ्य पर कितना असर पड़ता है, खराब पर्यावरण की वजह से हमें किन-किन बीमारियों से जूझना पड़ता है, और इसी के साथ-साथ हम बात करेंगे उन पर्यावरण के होने वाले बदलावों के बारे में भी जो हमारी सेहत के साथ-साथ कई चीज़ों पर प्रभाव भी डाल रहे हैं, जैसे कि ज़्यादा गर्मी होना, ज़्यादा बरसात होना, बाढ़ आना, भूस्खलन होना, ये सब आखिर किसी न किसी चीज़ से जुड़ा हुआ है। किस चीज़ से जुड़ा है इस पर आज हम बात करेंगे। अच्छी सेहत के लिए वातावरण कितना महत्वपूर्ण है, वातावरण को बचाने के लिए हमें किन तरह से कदम उठाने चाहिए, पहले लोगों की उम्र 100 साल से भी अधिक होती थी, उम्र कम क्यों हो रही है, इन तमाम चीज़ों पे बात करेंगे। विशेषज्ञ से जानेंगे कि आखिर वातावरण में जो बदलाव हो रहे हैं उसके पीछे की वजह क्या है, और इन्हीं सब चीज़ों पे आज हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर सुशील द्विवेदी जी मौजूद हैं, जो कि एक पर्यावरणविद हैं और पर्यावरण को बखूबी समझते भी हैं। सर, आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे अहम सवाल कि 5 जून ही क्यों environment day के लिए रखा गया है?
जी।
5 जून सिर्फ एक ही दिन क्या environment को बचाने के लिए काफी है? क्या लोगों को जागरूक करने के लिए काफी है? अहम मुद्दा बन गया है पर्यावरण, आखिर इसके पीछे की वजह क्या है?
देखिए शिखा जी, इस बार जो हम और आप लोग देख रहे हैं, जो धरती पर बदली हुई परिस्थितियाँ देख रहे हैं, इसमें मैं तो कहूँगा प्रत्येक दिन हमें पर्यावरण के लिए समर्पित करना चाहिए, क्योंकि हम और आप लोग अपनी ज़रूरतों के लिए, अपने आने वाली पीढ़ी की ज़रूरतों के लिए सब कुछ इस धरती पर से ही प्राप्त करते हैं, जिन्हें हम प्राकृतिक संसाधन कहते हैं।
जी।
और हमने देखा कि इंसान ने अपनी तरक्की में कुछ ऐसे परिवर्तन किए, कुछ अपनी ज़रूरतों को प्राप्त करने के लिए उसने इस प्रकार से प्राकृतिक संशोधनों संसाधनों का दोहन किया कि आज धरती एक प्रकार से इमरजेंसी की कंडीशन में आ गई। हम लोग कह सकते हैं environment इमरजेंसी की स्थिति आ गई है।
जी।
तो हम तो कहेंगे कि प्रत्येक दिन को इंसान इस सोच के साथ मनाए कि मेरी धरती माँ है, ये जो धरती पर जो भी धरती के श्रृंगार आभूषणों के रूप में जो भी पेड़ पौधे हैं, जंगल है, इसको बचाना है, नदियों को संरक्षित करना है और धरती के पर्यावरण को जो कुछ भी प्रभावित कर रहा है उनकी मात्रा हमें कम करना है, अर्थात ग्रीन हाउस गैस की मात्रा को हमें कम से कम निकालना है, धरती को कम से कम पॉल्यूट करना है।
जी। जी, हमारे पर्यावरण पर कई संकट मंडरा रहे हैं, वो कौन-कौन से संकट है, सबसे पहले उस पर बात करेंगे और उनका हमारी सेहत पर कितना असर पड़ता है।
देखिए शिखा जी, आपने इस बार देखा होगा हम लोगों ने बचपन से लेके अभी तक जो भी महसूस किया था बदलाव, पहले भी सर्दियाँ आती थीं लेकिन धीरे धीरे आती थीं और सर्दियाँ धीरे धीरे बढ़ती थीं और सर्दियों का मौसम रहता था।
जी।
फिर धीरे धीरे सर्दियाँ कम होती थी, गर्मी का मौसम आता था, फिर धीरे से बरसात आ जाती थी, मानसून आ जाता था।
जी।
लेकिन आज के दौर में हम लोग प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं। एकदम से देखिए फरवरी माह चल रहा था, पंद्रह सोलह फरवरी के बाद एकदम से बहुत तेज़ी के साथ गर्मी आ गई और उसकी वजह से किसानों की गेहूं या जो भी उनकी रबी की क्रॉप जो उन्होंने बोई थी वो सारी फसलें उनकी ख़राब होने लगीं, जल्दी से उनको काटना पड़ा। तो इससे सीधे सीधे अन्नदाता के ऊपर संकट आया और मेरे आप के ऊपर भी फूड सिक्योरिटी प्रभावित हुई। हम लोग पहले भी बरसात झेलते थे, आपने भी देखा, लेकिन आज के दौर में ऐसा है या तो बरसात होती ही नहीं है या फिर थोड़े से समय में इतनी ज़्यादा बारिश हो जाती कि पूरा शहर जलमग्न हो जाता है, या फिर हमने आपने देखा होगा कि रेगिस्तान में जहाँ कभी पानी नहीं बरसता था वहाँ कहिए एकदम बहुत ज़्यादा बारिश हो जाएगी।
जी।
और जहाँ बहुत बारिश हुई है, जैसे मैं नॉर्थ ईस्ट में रहा हूँ, चेरापूंजी जैसे एरिया को मैंने देखा है, तो आज की डेट में अगर हम देखें, आज के दिन में जो बदली हुई परिस्थिति, जैसे हम जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव कह सकते हैं, अब चेरापूंजी में बारिश बहुत कम होने लगी। तो ये जो हम लोग प्रतिकूल परिस्थितियाँ देख रहे हैं कि बेमौसम बारिश, बेमौसम जो भी हम लोग जो भी पर्यावरण के जो भी प्रभाव देख रहे हैं, वो मुझे और आपको सोचने को मजबूर करते हैं कि हमें और आपको आज नहीं तो कल जागरूक होना पड़ेगा, नहीं तो ये पृथ्वी और ये जो पर्यावरण है हमें और आपको जीने का एक लेसन सिखा देंगी।
जी। बिल्कुल, आज हम कई चुनौतियों से जूझ रहे हैं। एक तो हमें अपने लिए भी अनुकूल परिस्थितियाँ चाहिए, जैसे कि हम लोग कई ऐसी चीज़ों का उपयोग करते हैं जो कि प्रकृति के लिए तो अच्छी नहीं है, लेकिन हम अपने संसाधनों के लिए तो उपयोग करते ही हैं।
जी।
लेकिन हमको उन परिस्थितियों को अनुकूल भी रखना है और साथ ही प्रकृति को बचाते हुए आने वाली पीढ़ी के लिए भी हमें प्रकृति को संरक्षण करके रखना है। तो कैसे तालमेल बैठाया जाए दोनों के बीच?
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। देखिए, हम और आप लोगों ने, इंसान ने जल, जंगल, जमीन और जानवर जो भी प्रकृति के श्रृंगार हैं, जिससे भी इस धरती का श्रृंगार हुआ है, उसको बुरी तरह से छत विछत कर दिया है। तमाम अध्ययन बताते हैं कि हम जैसे पूरे साल का जो एक कोटा होता है, जो नेचुरल रिसोर्सेस या प्राकृतिक संसाधनों का, हम और आप लोग अपनी ज़रूरत के लिए उसका इतना ज़्यादा उसका आप कहते हैं कि पृथ्वी से ले रहे हैं कि अगस्त सितंबर तक ही पूरे साल का बारह महीने का कोटा ख़त्म हो जाता है। मतलब अगली साल का जो संसाधन है उनको हम लोग लेना शुरू कर देते हैं। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे शिखा जी, मैं और आप कुछ पैसे बैंक में जमा कर दें और उसके इंटरेस्ट जो मिले उससे मैं और आप अपने घर का खर्च चलाएं, लेकिन मेरे और आपके खर्च इतने बढ़ जाएं कि हम लोग इंटरेस्ट से अपना खर्च ना चला पाएँ, बल्कि जो मूल कैपिटल हमने बैंक में जमा किया था उसको भी हम निकाल के उपयोग करने लगे। तो ठीक ऐसे ही होने लगा है, हम इस धरती का बुरी तरह से तबाह करने पे जुटे हुए हैं। आने वाली पीढ़ी के लिए जो संसाधन जाने चाहिए वो हम अभी ही इनका उपभोग कर ले रहे हैं।
जी। जी, वैश्विक नफा नुकसान इस रेस में लगातार पर्यावरण को हम क्षति पहुंचा रहे हैं। अगर इसी तरह सब कुछ चलता रहा तो पर्यावरण की जो हालत होने वाली है वो बहुत खराब हो जाएगी। कैसे तालमेल बैठाएं, कैसे बचाएं पर्यावरण?
देखिए, आप और मैं बिल्कुल आप इस बात से पूरी तरह सहमत होंगे। अगर हम पिछले एक दो सालों का देखें तो दुनिया के अलग अलग जंगलों में भीषण आग देखी।
जी। हम्म।
लगभग ढाई तीन साल पहले की बात है, ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में इतनी भयंकर आग लगी जिसकी वजह से बुरी तरह से वहाँ पर जीव जंतु प्रभावित हुए।
जी।
अमेजन रेन फॉरेस्ट, जिन्हें धरती के फेफड़े कहा जाता है, लंग्स ऑफ द प्लानेट, जो ब्राज़ील में पाए जाने वाले अमेजन नदी के किनारे के रेन फॉरेस्ट हैं, उनमें भी आग लगी और उसके कारण बहुत सारे हमारे जो लंग्स जिन्हें प्लानेट के कहते हैं, जंगल ख़त्म हुए और जीव जंतुओं के लिए रहने का संकट पैदा हुआ।
जी।
हम लोगों ने देखा नॉर्थ ईस्ट के जो जंगल हैं या उत्तराखंड के जंगलों में पिछले एक दो सालों में बार बार आग लगने की घटनाएं हुई।
जी।
ये पहले इतनी ज़्यादा नहीं होती थी। हमने देखा इस साल चेन्नई में बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई, हैदराबाद में बहुत ज़्यादा बारिश हुई पिछले साल। तो ये जो घटनाएं हम और आप लोग देख रहे हैं प्रतिकूल मौसम की, मैं बुंदेलखंड से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं पूरी तरह से आपको मैं सीधे सीधे वातावरण के बदलने के जो भी जो जलवायु परिवर्तन के जो दुष्प्रभाव हैं उससे सीधे सीधे मुखातिब बचपन से होता आ रहा हूँ।
जी। हम्म।
मेरे यहाँ पानी की बड़ी दिक्कत है, सूखा पड़ रहा है। अप्रैल से लेके जून तक वहाँ के लोगों के लिए बहुत कष्टकारी क्षण होते, बहुत पूरे पूरे दिन वो लोग सिर्फ इसी इसी परेशानी में रहते हैं, पाँच पाँच दस दस किलोमीटर दूर से पानी लाते हैं।
हम्म।
तो कुल मिला के बुंदेलखंड से लेके काठियावाड़ तक या फिर जितना बड़ा शहर उतना बड़ा पानी का संकट, ये जो हम और आप लोग देख रहे हैं। लगभग तीन साल से ज़्यादा समय पहले आपने हमने देखा कि केप टाउन में पानी का जल संकट आया और उस दिन डे जीरो डिक्लेयर हुआ जुलाई में, पानी राशन के रूप में मिलने लगा।
जी।
लेकिन मैंने और आपने उसका हमने जो भी एक लेसन था वो नहीं लिया, हमने ऐसे अपने तरफ से ऐसे कदम नहीं उठाए एक नागरिक के रूप में। तो अब हमें और आपको, जैसे आप इस कार्यक्रम के द्वारा लोगों को जागरूक कर रही हैं कि भाई जलवायु परिवर्तन हो रहा है जिसकी वजह से पानी या फिर प्राकृतिक संसाधन जो धरती के ख़त्म हो रहे हैं, उनको अगर बचाना है तो हमें अपनी जो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी हैं, जो मानवजनित एक्टिविटी हैं, जिनके द्वारा कार्बन इमिशन हो रहा है, जिनके द्वारा कार्बन फुटप्रिंट जनरेट हो रहा है, जिनके द्वारा carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrous oxide, chlorofluorocarbon ये जो जहरीली गैस हैं ये मेरे आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर रही हैं, विशेषकर ग्रीन हाउस गैस जिन्हें हम कार्बन डाइऑक्साइड या क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फिर मीथेन कहते हैं।
जी। जी।
तो ये जो मुख्य ग्रीन हाउस गैस हैं जो तीन, इनकी मात्रा धरती पर बढ़ने से धरती को धीरे धीरे बुखार आ रहा है, अर्थात धरती गर्म हो रही है।
जी।
इसको ऐसे समझ सकते हैं, मेरे आपके शरीर का तापमान 37 डिग्री सेल्सियस होता है, 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर एक डिग्री उसमें बढ़ोतरी हो जाती है तो हम और आप लोग देखते हैं कि कितनी सारी दिक्कतें पैदा होती हैं।
जी।
बस वही हुआ है, धरती का जो एवरेज तापमान था पिछले सवा सौ सालों में एक डिग्री बढ़ गया है। उसकी वजह से हम धरती पर तमाम अलग अलग प्रतिकूल जो घटनाएँ हम देख रहे हैं और इन घटनाओं को अगर हमें रोकना है तो हमें जागरूक होना पड़ेगा, हमें चेतना पड़ेगा और खुद इंसानों को ही आगे आना पड़ेगा।
जी।
सरकार या किसी और के सहारे बैठने से कोई काम नहीं चलने वाला।
जिस तरह से लगातार पेड़ों की कटाई हो रही है, पानी की बर्बादी हो रही है, जो हवा दूषित हो रही है, जहरीली गैस हमारे वातावरण में फैल रही है, ओजोन लेयर भी खराब हो रही है, जिस तरह से हमारे पर्यावरण को हानि पहुँच रही है, तो क्या इसका नुकसान हमें झेलना पड़ेगा, हमारी आने वाली पीढ़ियों को, हमारे देश और दुनिया को, सभी को?
जी। बिल्कुल, जैसे मैं अभी अभी बात कर रहा था, आपसे बता रहा था कि जलवायु परिवर्तन के कारण देखिए जब धरती का तापमान बढ़ता है, फिर मैं ओजोन पर भी आता हूं, तो धरती का तापमान बढ़ता है तो जो ग्लेशियर्स हैं उनमें जो बर्फ है वो बर्फ के पहाड़ पिघल रहे हैं और बर्फ जब पिघल रही है ग्लेशियर से तो वो नदियों में साफ पानी आता है और नदियां अंतोगत्वा समुद्र में मिलती हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
तो समुद्र का पानी का स्तर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से जो कोस्टल सिटी हैं, समुद्र के किनारे के शहर हैं, देश हैं, वो डूब रहे हैं। मालदीव डूब रहा है, बांग्लादेश का चिटगांव डूब सकता है, भारत का कोलकाता, मुंबई या चेन्नई 2050 तक कह रहे हैं डूब सकता है, न्यूयॉर्क डूब सकता है, कराची डूब सकता है।
जी।
तो ये जो स्थितियां हमें और आपको देखने को मिलेंगी, इससे बहुत विकराल रूप से हमें परिवर्तन देखने को मिलेंगे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा होगी। हम और आप लोग अपनी सुविधाओं के लिए जो भी तकनीक उपयोग कर रहे हैं, उससे जैसे हम एसी चलाते हैं, अब एसी के कारण हमारा कमरा तो ठंडा हो जाता है लेकिन बाहर गर्मी ज़्यादा बढ़ती है।
हम्म।
साथ में एसी से या फिर अलग-अलग रेफ्रिजरेशन यूनिट हैं, विशेषकर पुरानी रेफ्रिजरेशन यूनिट, उनसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो एक प्रकार की क्लोरिनेटेड कंपाउंड होते हैं वो निकलते हैं और वो जब एटमॉस्फेयर में पहुंचते हैं और लगभग 50 किलोमीटर ऊपर पहुंचते हैं तो एक क्लोरीन एटम एक लाख से ज़्यादा ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ता है।
जी। जी।
इसके कारण ओजोन की जो परत है, जो एक छतरी की तरह मुझे और आपको अल्ट्रावायलेट रेडिएशन अर्थात पराबैंगनी किरणों से बचा रही है, जिसकी वजह से मुझे और आपको स्किन कैंसर या आंखों में कैटरेक्ट या फसलों को नुकसान नहीं हो रहा है, वो छत विछत हो रही है।
जी।
और उसी कारण हम और आप लोग देख रहे हैं कि आजकल जो गोरी त्वचा वाले या लाइट स्किन वाले लोग हैं, उनमें स्किन कैंसर के केस ज़्यादा देखे जा रहे हैं, विशेषकर यूरोपियन लोगों में।
जी।
या फिर आंखों में कैटरेक्ट जल्दी हो जा रहा है या फसलों में बीज और फल का निर्माण नहीं हो रहा है। तो ये जो परिस्थितियां हैं, चाहे ओजोन की वजह से, ओजोन लेयर टूटने की वजह से, डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर जो कि ओजोन डिप्लीटिंग सबस्टेंस की वजह से हो रहा है, या फिर जो ग्रीन हाउस गैस की वजह से धरती का तापमान बढ़ रहा है, या फिर अलग अलग बीमारियां जो हम और आप लोग रोज प्लास्टिक का जाने अनजाने हर जगह उपयोग कर रहे हैं।
जी।
मिसाल के तौर पे ये आप क्या कहते होंगे इसको, स्पेक्स कहते हैं, इसे गिलास, ये इसे कांच का चश्मा कहते हैं। एक्चुअली ये कांच नहीं है, ये प्लास्टिक है।
जी।
तो ये प्लास्टिक का कई जगह हम लोग जाने हुए भी इस्तेमाल कर रहे, कई जगह नहीं भी कर रहे। हम लोग सुबह मुँह धोते हैं तो जब हम अपने चेहरे को धोते हैं तो उसमें माइक्रो बीड्स के रूप में हम लोग फेस क्लीनर का उपयोग करते हैं, उसमें भी प्लास्टिक है।
जी।
हम लोग पानी की बोतल में जो प्लास्टिक की बनी हुई पानी की बोतल है उसका उपयोग करते हैं, वो कई बार कार में रखी छूट जाती, गर्म हो जाती है, उसका प्लास्टिक भी पानी में घुल जाता है सामने, और वो हम पानी पीते हैं।
जी।
सड़कें जो रोड पर चल रही हैं उनके टायर घिस रहे हैं, लगातार प्लास्टिक के कण हवा में आ रहे हैं, वो सांस के रास्ते मेरे आपके अंदर पहुंच रहे हैं, वो भी प्लास्टिक है। मेरे आपके जूते चप्पलों में प्लास्टिक के तलवे हैं, वो ज़मीन पर रगड़ रहे, उससे भी प्लास्टिक के कण निकल रहे।
जी।
हम लोग सिंथेटिक कपड़ा पहन रहे हैं, उनको धोते हैं तो वो उसमें से भी प्लास्टिक निकल रहा है, और प्लास्टिक हमारी नाली से, सीवर से होता हुआ नदियों और फिर समुद्र तक पहुंच रहा है। एक अनुमान के मुताबिक कहा जा रहा है कि 2050 तक समुद्र में इतना प्लास्टिक होगा कि मछलियों की संख्या कम होगी। अब आप खुद समझ सकती हैं कि स्थितियां कितनी विकराल होती जा रही हैं, क्योंकि प्लास्टिक एक हाइड्रोकार्बन है, प्लास्टिक ठीक पेट्रोलियम का बना हुआ एक कंपाउंड है, और प्लास्टिक जब मेरे आपके शरीर में पहुंच रहा है और उसको आज हम इस स्थिति में हो गए हैं कि ठीक जैसे मैं अपने शरीर से खून को अलग नहीं कर सकता, ऐसी अपनी ज़िंदगी से प्लास्टिक को अलग नहीं कर सकता है।
जी।
हम प्लास्टिक से बुरी तरह से घिर गए हैं।
बिल्कुल।
अब हमें और आपको अपनी जो पुरानी परिपाटी हैं, जो हमारे ट्रेडिशन थे अच्छे, उन्हें अपनाना पड़ेगा, नहीं तो वो दिन दूर नहीं कि पूरी मानवता संकट में है।
हम्म। बिल्कुल, अगर पर्यावरण और स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो आज हम देख रहे हैं कि नई-नई बीमारियां ईजाद हो रही है। कोरोना भी देखा, मंकी पॉक्स भी आ रहा है, तो क्या इसका कनेक्शन पर्यावरण से है? किस तरह से ये हमारे पर्यावरण में नई-नई बीमारियां आ रही हैं?
आ, आपने बहुत ही शानदार प्रश्न किया और इस प्रश्न को बताते हुए मुझे बड़ी खुशी इसलिए हो रही कि मैं आपको और सबको आपके ये बताना चाहूँ कि देखिए, जब धरती का तापमान बढ़ता है, जब हमारा क्लाइमेट बदल रहा है, तो उसकी वजह से बदली परिस्थितियों में एक अध्ययन सामने आया और वो दुनिया की प्रतिष्ठित साइंटिफिक जर्नल में छपा उसके अनुसार ये आया कि जो हार्मफुल इंसेक्ट हैं, मतलब नुकसान पहुंचाने वाले कीड़े हैं, उनकी संख्या बढ़ेगी और जो यूजफुल इंसेक्ट हैं उनकी संख्या घटेगी।
जी। जी।
मिसाल के तौर पे हम और आप लोग मधुमक्खी को देखते हैं, वो हमारे लिए बहुत ही बहुत ही फायदे का कीड़ा है।
जी।
बटरफ्लाई जो देखते हैं, तितलियां, वो बहुत ही फायदे के कीड़े हैं, क्योंकि ये पॉलिनेशन जैसी घटना करते और पॉलिनेशन की वजह से जो हमारे पेड़ और जो भी हमारे क्रॉप्स होती हैं, जो पेड़ पौधे, उनमें फल और बीज का निर्माण होता है और उसकी वजह से मुझे और आपको, मेरे आपके घर तक वो सारी चीज़ें आती हैं।
जी।
तो जब ये कीड़ों की संख्या कम होगी तो आप समझ सकते हैं कि मेरी आपकी खाद्य सुरक्षा सीधे सीधे प्रभावित होगी।
जी।
दूसरी चीज़ आ, मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे आपने एक अपने इसी प्रश्न के साथ कहा कि नए नए वायरस देखने को मिल रहे हैं।
हम्म।
देखिए शिखा जी, ये वायरस जो होते हैं ये बहुत सारे वाइल्ड एनिमल होते हैं, उनके ऊपर ये एज ए पैरासाइट रहते हैं, मतलब वाइल्ड एनिमल होस्ट की तरह इनको अपने साथ कैरी करते।
हम्म।
जैसे उदाहरण के तौर पर आपने देखा था कि कोरोना वायरस की जो ओरिजिन जब ट्रेस की गई तो एक थ्योरी ये भी आई कि ये बैट में अर्थात चंग बादर में रहता है और वहाँ से कैसे ना कैसे एक थ्योरी कह रही थी कि उसने जब अपना फीकल मैटर डिस्चार्ज किया और नीचे गिरा तो पेंगोलिन ने उसे लिक कर लिया और पेंगोलिन का बहुत सारा वहाँ का जो भी मांस का निर्यात और उसके अलग अलग चीज़ों का उपयोग करते हैं वो लोग चाइनीज मेडिसिन में, तो वो इंसानों तक पहुँचा।
हम्म।
एक थ्योरी ये भी कह रही थी।
जी।
तो कुल मिला के ऐसी, जैसे अभी मंकी पॉक्स वायरस हुआ, ये अफ्रीका से जो कैसे फैला, क्योंकि ये तो मंकी में पाया जाता था, फिर इंसानों के करीब आके इंसानों तक ये आ गया।
जी।
तो ये एक अभी इस पर शोध चल रहा है और आगे चल के हमें और आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ही कई सारे अलग अलग ये सारी बीमारियां जो भी फैलती हुई देख रहे हैं, इन्हें हम जूनोटिक डिजीज कहते हैं।
जी।
अर्थात वाइल्ड एनिमल में जब ये पैथोजन या वायरस रहते थे तो उसको प्रभावित नहीं करते थे, लेकिन जब इंसानी शरीर में जब ये पहुंच जा रहे हैं तो तमाम बहुत ही हानिकारक रूप से उसको प्रभावित कर रहे हैं और हमें और आपको नई नई बीमारियां देखने को मिल रही हैं।
जी।
तो संक्षेप में आप ये समझ सकती हैं कि जब जलवायु परिवर्तन के कारण जब प्रतिकूल प्रभाव होगा, जंगलों में आग लगेगी, बाढ़ आएगी, सूखा होगा, तो हमारे फॉरेस्ट खत्म होंगे, जिसे धरती के आभूषण कहते हैं, और वो जब खत्म होंगे, लंग्स ऑफ द प्लानेट, धरती के फेफड़े, तो वहाँ बहुत सारे जीव जंतु, लाखों करोड़ों जीव जंतु रह रहे हैं, उनका रहना, उनका घर सीधे सीधे प्रभावित होगा और वो इंसानी बस्तियों की तरफ आएंगे और इंसानी बस्तियां जब उनके संपर्क में आएंगी तो नई नई बीमारियां मुझे और आपको देखने को मिल रही हैं।
जी।
तो हमें और आपको अगर उन्हें भी बचाना है, उन जीव जंतुओं को उनके परिवेश में ही रखना है, उनके हैबिटेट में ही रखना है, तो हमें जंगल को बचाना पड़ेगा, हमें पेड़ लगाने पड़ेंगे, हमें अपनी आदतें बदलनी पड़ेंगी, हमें कुछ निगोशिएशन करने पड़ेंगे।
जी। बिल्कुल। जी, सबसे बड़ा प्रभाव अगर पर्यावरण बदलाव का देखने को मिल रहा है तो वो ये है कि इस वक्त बच्चे वयस्क बहुत जल्दी हो रहे हैं और जो लोगों की उम्र थी वो घटती जा रही है, इसके पीछे वजह क्या है?
देखिए, जैसे आपने ये देखा तो ये जो क्लाइमेट चेंज का जो प्रभाव है इस पे बहुत शोध हो रहे हैं और दुनिया में इस समय सबसे जिसे हम हॉट टॉपिक कह सकते हैं, जो चर्चा का विषय है, क्योंकि आगे आने वाले पाँच दस साल में मुझे और आपको जो सबसे तगड़ा थपेड़ा लगेगा वो पर्यावरण का लगने वाला है, environment का लगने वाला है, क्योंकि environment हर चीज़ को प्रभावित कर रहा है।
जी।
मेरे आपके घर में अनाज, फल, सब्जियां सीधे सीधे प्रभावित हो रही, मेरे आपके किचन में जो राशन आ रहा वो प्रभावित हो रहा है, महंगाई को environment प्रभावित कर रहा है।
जी।
environment से जैसे अब आपने कहा कि हमारे बड़े बुजुर्ग प्रभावित हो रहे, क्योंकि जब environment बदल रहा है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन हो रहा है, तो उसके कारण कहीं ना कहीं से जो हमारे बुजुर्ग हैं उनके ऊपर प्रतिकूल प्रभाव देखा जा रहा है।
जी।
उसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी कम कम हो रही है, वो इम्यूनो कंप्रोमाइज हो रहे हैं, इसकी वजह से अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन सीधे सीधे उनको देखने को मिल रहे हैं और वो आ, आ, समय से पहले अपने जीवन को समाप्त कर ले रहे हैं, अर्थात उनका लाइफ स्पैन भी कम हो रहा है।
जी।
साथ में जो यंगर बेबी हैं जिनकी उम्र एक साल से लेके आठ दस साल तक है, वो भी सीधे सीधे प्रभावित हो रहे हैं।
हम्म।
जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं, सर्दियों में मैंने आपने ऑब्जर्व किया होगा कि हमारा लखनऊ एक गैस चैम्बर के रूप में तब्दील हो जाता, या आपने नोएडा के बारे में सुना होगा या दिल्ली के बारे में सुना होगा कि वहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ही खतरनाक स्तर पर पहुँच जाता।
हम्म।
मतलब हम लोग अक्सर ये बात करते कि इतना ज़्यादा वायु प्रदूषित हो गई कि हम लोग 10 से लेके 20 सिगरेट पर डे ले रहे हैं, जाने अनजाने, मतलब हवा में इतने ज़्यादा पार्टिकुलेट मैटर और ये हार्मफुल गैसेस हैं।
जी। जी।
तो ये जो छोटे बच्चे होते हैं एक से आठ साल के, उनके फेफड़े उतने डेवलप्ड नहीं होते। तो ये जब हमने अपने बच्चों के साथ काम किया तो देखा कि अक्सर ऐसे बच्चे जब ऐसी पॉल्यूटेड एयर के संपर्क में आते हैं, जिसका जिस हवा का एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 या 250 या 350 है, अर्थात उसमें अमोनिया, उसमें लेड, उसमें पीएम 2.5, उसमें पीएम 10, कार्बन मोनोऑक्साइड, ऐसे जहरीले गैस, और जिसके साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड तो होगी, जब ऐसी गैस उनके फेफड़ों में पहुंचती है तो वो कहीं ना कहीं से उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करती है और उन्हें पहले तो एलर्जिक राइनाइटिस के रूप में छींकें, आंखों से आंसू निकलना या आंखें लाल रहना, ये सारी चीज़ें देखी जाती।
जी। जी।
फिर सांस लेने में तकलीफ होती है, ब्रोंकाइटिस जैसी स्थिति भी देखने को मिली। बाद में आपने देखा होगा अस्थमा या chronic obstructive pulmonary disease COPD हो जाती।
जी।
तो स्कूलों में एब्सेंटेज में बढ़ जाता है। अमेरिका में इस पर एक शोध किया गया एक डेटा इकट्ठे की गई तो देखे गए कि साल के कुछ महीनों में स्कूलों में एब्सेंटेज में लगभग 30 परसेंट बढ़ गया।
जी।
तो इसके पीछे देखा गया कि उन दौरान चूँकि हवा इतनी ज़्यादा प्रदूषित हो गई थी, चूँकि जो यूरोपियन कंट्री और अमेरिका और ये जो विकसित देश हैं वहाँ ज़्यादा स्थिति गंभीर है, तो उन लोगों के जो बच्चे हैं वो सीधे सीधे प्रभावित होने लगे और वो जब बच्चे कहीं ना कहीं से इस प्रकार की बीमारियों से प्रभावित होंगे तो उनकी एज स्वतः ही आगे चल के घटेगी और ये तमाम परेशानियां देखने को मिलेंगी।
जी। बिल्कुल। ऑर्गेनिक खेती करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल जिस तरह से केमिकल यूज़ किए जाते हैं खेती में, तो उससे हमारी जो भूमि है, जो मृदा है, वो भी खराब होती है, साथ ही साथ हमारी सेहत पे भी असर पड़ता है। ऑर्गेनिक खेती, खेती कितनी ज़रूरी है?
शिखा जी, आपने चूँकि मैंने बचपन से खेती में ही जन्म लिया, मेरे अपने खुद के खेत हैं और अभी भी खेती होती है, तो मैं आपको एक पहले तो बात बताऊं कि अगर हम एक मुट्ठी मिट्टी लें तो उस एक मुट्ठी एक जो मुट्ठी मिट्टी में इतने माइक्रोब्स, इतने छोटे जीव जंतु होते हैं छोटे छोटे, जो हमें माइक्रोस्कोप की सहायता दिखाई देते, जितने इस धरती पर लोग नहीं है।
जी।
मतलब आज की डेट में अगर देखें हम आठ अरब के आसपास पूरी धरती की जनसंख्या और उससे ज़्यादा माइक्रोब एक मुट्ठी में पाई जाती। अब वो माइक्रोब मेरे आपके खेत की उर्वरक क्षमता को बढ़ाने में बड़ा योगदान करते आए हैं, लेकिन कुछ सालों से कुछ सालों से हम और आप लोगों ने जो रासायनिक जो खादों का उपयोग किया है, जिन्हें हम केमिकल फर्टिलाइजर कहते हैं, जो अलग अलग इंडस्ट्री में बनती हैं, या हमने पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड का उपयोग किया है, उसकी वजह से जो हमारे टारगेटेड पेस्ट थे, अनवांटेड इंसेक्ट, वो तो मरे ही, लेकिन उनके साथ साथ बहुत सारे ऐसे जीव जंतु जो मिट्टी के अंदर पाए जाते हैं वो भी सीधे सीधे प्रभावित हुए।
जी। जी। जी।
और आज की डेट में ये स्थिति है कि एक तरफ हमारी आपकी जनसंख्या बढ़ रही है और दूसरी तरफ उतनी ही तेजी के साथ हमारी मिट्टी खराब होती जा रही है।
जी।
लगभग एक शोध बता रहा है कि लगभग 30 परसेंट के आसपास मिट्टी आजकल बंजर हो गई हमारी आपकी इस गैर जिम्मेदाराना हरकत के कारण।
जी। जी।
तो अब ये देखा गया कि भाई एक तरफ तो पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, मुझे आपको थाली में भोजन चाहिए, मुझे और आपको संसाधन चाहिए, और उन संसाधनों को पूरा करने के लिए कहाँ से आएगा, मिट्टी तो सीमित है।
जी। जी। जी।
तो फिर अब पूरी दुनिया में इस पे बड़ी चर्चा हो रही है, बहुत सारे शोध आ रहे हैं कि हम क्यों ना ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ जाएं। धरती का एक ताना बाना है नेचर का, एक सर्कुलर इकोनॉमी है। धरती जो भी हमारी अर्थ है ये क्लोज सिस्टम है। आप कभी धरती में ऑब्जर्व करिएगा, उसमें पेड़ पौधे लगते हैं, जीव जंतु होते हैं, उनका जीवन काल एक समय तक चलता है, इसके बाद वो मर जाते हैं, फिर धरती का पार्ट हो जाते हैं।
जी।
मतलब धरती पर कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं जाती है।
हम्म।
ये हम और आप इंसान हैं जो वेस्ट के रूप में तमाम ऐसी चीज़ें इकट्ठी करते जा रहे हैं धरती पर। तो लोग अब धीरे धीरे ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ जा रहे हैं, ऐसे ढंग से फार्मिंग करने चल रहे हैं जो कि जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, मिसाल के तौर पे मेरे आपके अगर बगीचा है या खेत है या कहीं पेड़ पौधे लगे तो उसके जो भी पत्ते निकले सूखे, उन्हें हम ब्राउन गोल्ड कहते हैं।
जी। बिल्कुल।
और आप सूखे पत्ते कहेंगे लेकिन मैं उसे ब्राउन गोल्ड कहूँगा क्योंकि उससे हम बहुत अच्छी बेहतरीन खाद बना सकते हैं।
जी।
हमारे घर की जो सब्जियां हैं या एनिमल रिफ्यूज है जिसे गोबर कहते हैं, या फिर जो भी भूसा या उसके बचे हुए उत्पाद हैं या प्लांट के कोई पार्ट हैं, उनको हम अगर हम रेड वॉर्म के द्वारा या एक डिकम्पोजिशन प्रोसेस नेचुरली गांव में लोग करते हैं, गड्ढे के अंदर भर देते हैं, उसके बाद माइक्रोबियल प्रोसेस के बाद छः महीने एक साल में बढ़िया बेहतरीन खाद पैदा हो जाती है।
जी। जी।
तो ये जो हम प्रकृति अनुकूल खेती के ऊपर जो जीरो बजट फार्मिंग की बात हो रही है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है।
जी।
तो इस पे आज के डेट में, आज के समय में बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है और माना जा रहा है कि अगर हमें धरती को बचाना है, इन छोटे-छोटे माइक्रोब को बचाना है, इस मिट्टी को बचाना है, इस मिट्टी की ऊपरी उर्वरक परत को बचाना है, तो हमें और आपको जल्दी से ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ जाना पड़ेगा, तभी हमारी आपकी सभी ज़रूरतें पूरी हो पाएंगी।
जी। केमिकल फर्टिलाइजर का जो इस्तेमाल किया जाता है उससे कौन-कौन सी बीमारियां देखने को मिलती हैं इंसान के शरीर में?
केमिकल फर्टिलाइजर के वजह से देखिए, एक तो आपने जो बताया अभी कि बीमारियों के रूप में देखिए केमिकल फर्टिलाइजर के साथ हम लोग पेस्टिसाइड का उपयोग करते हैं।
जी।
पेस्टिसाइड जैसे आप एक बहुत फेमस पेस्टिसाइड के बारे में जानती होंगी जिसे हम डीडीटी कहते हैं।
जी।
ये 1950 और 1960 के आसपास एक किताब लिखी थी Rachel Carson, she was lady और she was environmentalist in USA.
ji.
उन्होंने लगभग 70 साल पहले एक किताब लिखी और उस किताब में उन्होंने उस किताब का टाइटल दिया साइलेंट स्प्रिंग। मतलब स्प्रिंग में आप और आप हम लोग क्या देखते हैं, चिड़ियाँ चहचहाती हैं, भौरे गुंजर करते हैं, तितलियाँ उड़ती हैं, मधुमक्खियाँ देखने को मिलती हैं, बड़े अजीब अच्छा सुंदर माहौल होता है।
जी।
उन्होंने साइलेंट स्प्रिंग इसलिए लिखी कि उन्होंने उस डीडीटी का इल इफेक्ट बताया कि अगले सत्तर साल में हमारे तितलियां, मधुमक्खियां, भौरे ये सब गायब हो जाएंगे, और वो अब हम देख रहे हैं। तो जो केमिकल फर्टिलाइजर के द्वारा हम उर्वरक क्षमता बढ़ाते हैं, उससे तो धरती की जो स्वाभाविक एक गुण होता है वो प्रभावित हो रहा है।
जी।
एसिडिक और बेसिक जो सॉइल हो रही है वो बंजर हो रही है जो सॉइल। इसके अलावा जो हम कीटनाशक उपयोग कर रहे हैं, उन कीटनाशकों की वजह से हमारे आपके शरीर में फूड चेन के होते हुए, जैसे आपने कोई कीटनाशक पेड़ पौधों पर छिड़का, मान लो काजू की फसल पर छिड़का, तो वो काजू की फसल, जो काजू के जो भी लगे लगते हैं काजू के पेड़ पर जो काजू लगते, तो वो काजू जब हम और आप लोगों ने उन्हें खाए, या सेब के पेड़ों पर आपने छिड़का सेब के ऊपर या मैंगो के ऊपर देख लीजिए, इस समय हमारा मलिहाबाद का क्षेत्र में मैंगो है, तो वो मैंगो हमने उपयोग किया, उसको अच्छे से खूब अच्छे से नहीं धोया, तो उसमें कुछ ना कुछ ट्रेसेस लगे रहते हैं उन पेस्टिसाइड के, वो मेरे आपके शरीर में पहुंच जाते हैं और मेरे आपके शरीर में पहुंच के आज नहीं कुछ सालों बाद कोई ऐसी बीमारी को जन्म देंगे तब मेरे आपके पास आंसर नहीं होगा।
जी। जी। जी।
एक सर्वेक्षण बताता है कि पूरी दुनिया में भारत के लोगों में डीडीटी जैसे जो इंसेक्टिसाइड है, जो पेस्टिसाइड है, ये दुनिया में सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन भारत के लोगों में पाया जाता।
जी।
तेरह से लेके इकतीस पार्ट्स पर मिलियन, thirteen to thirty one PPM, ये सबसे ज़्यादा स्तर है।
जी। जी।
और तो और हम बताएं शिखा जी कि बड़ी दुखद बात है, माँ के दूध को सबसे प्योर माना जाता है, बेबी सबसे पहले जन्म लेने के बाद उसी पर आश्रित रहता है, उसमें भी डीडीटी देखा गया है।
जी।
आज ये स्थिति हो गई है कि बायो मैग्निफिकेशन, बायो एम्पलीफिकेशन के कारण जो भी हमने आपने जो भी खेतों में डीडीटी छिड़की थी और हमने राचेल कार्लसन की उस किताब में लिखी हुई बातों पे नहीं भरोसा किया, और आज हम उस इफेक्ट को देख रहे हैं कि हमारे आसपास से तितलियां, भौरे, मधुमक्खियां ये ख़त्म हो रही हैं और उस डीडीटी के प्रभाव के रूप में वो डीडीटी मेरे आपके शरीर में पहुंच गई और आज पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन डीडीटी का भारत के लोगों में देखा जा रहा है।
जी। जी। बिल्कुल।
ऐसे ही अलग-अलग पेस्टिसाइड है। हम और आप लोग मच्छर को मारने के लिए या हाउस फ्लाई को मारने के लिए या कॉकरोच को मारने के लिए अलग-अलग केमिकल को उपयोग करती है, कहीं बाहर नहीं जाते।
जी।
धरती एक क्लोज्ड सिस्टम है, यहाँ पर धरती पर जो कुछ भी आएगा वो फूड चेन से होते हुए कहीं ना कहीं मेरे आपके शरीर में पहुंचेगा और आगे आने वाले समय में वो सारी बीमारियां मुझे और आपको देखने को मिलेंगी।
जी, आज सबसे अहम मुद्दा बन गया है पर्यावरण का। इसके लिए देश दुनिया की सरकारें क्या कर रही हैं? अगर देखा जाए कोरोना के बाद जो लॉकडाउन लगा था उसने काफी बदलाव लाया था हमारे पर्यावरण में। ओजोन लेयर भी ठीक होने लगी थी, साथ ही साथ जो एयर पॉल्यूशन था उसमें भी कंट्रोल आने लगा था। अगर हम साइकिल का यूज करने की बात करें, अगर हम व्हीकल्स को मना करें, नो करें और हम साइकिल की तरफ जाएं, हमारी सेहत भी अच्छी रहेगी। लोग इसके ऊपर कब ध्यान देंगे? और दूसरी अहम चीज़ कि सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? क्या ऐसा संभव हो सकता है कि हम अभी भी हफ्ते में एक दिन या महीने में एक दिन ऐसा कर दे कि सारी फैक्ट्रियां बंद हो और हम पॉल्यूशन से फ्री रहें या फिर साइकिल का ही उपयोग करें? क्या ऐसा हो सकता
आ, हम और आपने देखा कोरोना काल में जाने अनजाने कुछ ऐसी चीज़ें हमें आपको देखने को मिली जो हमने शायद पहले कभी नहीं देखी थी।
है? जी।
आ, ये एक महामारी के रूप में आई, बहुत परेशानी हुई, लेकिन इसने एक बात तो हमें और आपको सिखा दी लॉकडाउन ने कि ये जो धरती पर चाहे नदियों में हमें मछलियां देखने को मिल नहीं मिल रही थी, या मेरे आपके आंगन में अच्छी अच्छी चिड़ियां देखने को नहीं मिल रही थी, तितलियां मधुमक्खियां देखने को नहीं मिल रही थी, सुंदर नीला आकाश रात को नहीं देखने को मिल रहा था, ये सब देखने को मिला मुझे और आपको।
जी। जी।
इससे ये बात पता चली कि जो कुछ भी हम और आप लोगों ने खोया था वो मेरी आपकी अपनी आदतों की वजह से था।
अब जैसा आपने कहा, तो अब अगर हमको इस धरती को वापस फिर लौटाना है तो क्या किया जाए? देखिए, मैं कुछ बातों पे आपको बताना चाहूँगा। जैसे आ, सबसे ए, एक अध्ययन बताता है कि अगर आप मीट खाते हैं तो मीट को बनाने में ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस का उत्पादन होता है, क्योंकि आप उसको लिए कैटल्स की फार्मिंग करनी पड़ेगी, कैटल्स को पालना पड़ेगा एनिमल हस्बेंड्री के अंतर्गत, और उसमें उनके लिए ये प्रूव हो चुका है। तो जो लोग वेजिटेरियन हैं उनकी अपेक्षा अगर जो नॉन वेजिटेरियन हैं वो ज़्यादा जिम्मेवार हैं। इसलिए मेरी आपके चैनल के माध्यम से ये अपील है कि वेजिटेरियन बने, या फिर अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो कभी-कभी मीट खाएं। दूसरी बात देखिए, अगर आप रेलगाड़ी से सफ़र करते हैं, आप साइकिल से सफ़र करते हैं, आप ई रिक्शा या ई बाइक से जाते हैं या ई व्हीकल से, तो आप प्रकृति आपको धन्यवाद कहेगी। अर्थात हमें और आपको आप आगे आने वाले समय में अगर हमारे पास ऑप्शन है कि अगर हमें कहीं पर जाना है और वहीं पर फैसिलिटी अवेलेबल है कि प्लेन भी जा रहा और रेलगाड़ी भी जा रही, तो मुझे और आपको रेलगाड़ी को करना पड़ेगा टाटा बाय बाय, और मुझे और आपको हवाई जहाज को करना पड़ेगा टाटा बाय बाय, और रेलगाड़ी को करना पड़ेगा हेलो हाय, क्योंकि रेलगाड़ी बहुत ज़्यादा पर्यावरण अनुकूल एक प्रकार की एक व्हीकल है जो कम ग्रीन हाउस गैस निकालती है।
जी। जी।
दूसरी चीज़, अगर मैं और आप अपने आसपास जो भी कचरा है उसको सही ढंग से सेग्रीगेट करें, और विशेषकर इलेक्ट्रॉनिक कचरे से बहुत बड़ी आज के दौर में परेशानी है। आप जैसे ये मोबाइल देख रहे हैं, मैं और आप लिए हैं, आप घर का ऑडिट करिएगा, आपके घर में आठ से दस मोबाइल होंगे, पुरानी टीवी होगी, वीसीडी प्लेयर होगा, तमाम चीज़ें होंगी।
जी। जी।
ये ई वेस्ट कहलाता है। अब इस ई वेस्ट का हमें और आपको सही ढंग से उपचारण करना है, इससे चीज़ों को निकालना है।
जी।
इसके अंदर सोना भी छिपा हुआ है, चांदी भी छिपा हुआ है, इसके इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बनाने में उपयोग होता है।
जी।
तो हमें और आपको कल के दिन सोचना पड़ेगा, क्योंकि जितनी तेज़ी के साथ आज की डेट में ई वेस्ट जनरेट हो रहा है, हर दो तीन महीने में आप और हम लोग देखते हैं नई टेक्नोलॉजी आ जाती है, तो हमें और आपको एक दो साल में अपने मोबाइल को टाटा बाय बाय करना पड़ता है।
जी। जी।
तो क्यों ना ऐसा हो कि भविष्य में जो इस प्रकार के लैपटॉप, आईपैड या मोबाइल जो नए नए लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के आ रहे तो वो किराए से दिए जाएं, जिसको जिस प्रकार के फंक्शन की ज़रूरत हो वो ले, इसके बाद हो तो लौटा दिए।
जी।
तो कंपनियां तो विरोध कर रही हैं, लेकिन हमें धरती भी बचाना है, तो ऐसा तो हमें करना पड़ेगा। पानी की बहुत बड़ी समस्या है शिखा जी।
जी।
अगर हम पूरी धरती को ऐसे तीन भागों में बांट दें तो उसमें से दो भाग पर पानी पाया जाता वैसे कहा जाता है, और कहा जाता है कि एक भाग पर धरती है।
जी।
तो आप जो मतलब जिस पे हम रह रहे हैं जो, तो अब पानी इतना है तो फिर पानी तो हमें और आपको पीने के लिए अक्सर मचा रहता है। तो जो दो भाग पर हम देख रहे हैं पानी जो दिखाई दे रहा है, वो पानी एक्चुअली समुद्र का पानी है, मतलब खारा पानी है, लगभग उसमें से 98 परसेंट, और वो पानी मैं और आप उपयोग नहीं कर सकते।
जी। जी।
बाकी बचा हुआ पानी एक परसेंट से ज़्यादा है, वो ग्लेशियर में कैद है, वो भी मैं आप उपयोग नहीं कर सकते।
जी। बिल्कुल।
अब बचा एक परसेंट से कम पानी, इसी में हम होली खेलते हैं, इसी में हम रंगोली खेलते हैं, इसी में ईद मनाते हैं।
जी। बिल्कुल, तो हमको पानी का संरक्षण भी करना पड़ेगा।
तो पानी का संरक्षण करना है, एक परसेंट से कम पानी है धरती पर पीने योग्य। और यही कारण है कि कल के दिन में जिसके पास पानी होगा वही देश राज्य करेगा, जिसके पास जंगल होगा वही दुनिया को रास्ता दिखाएगा।
जी।
मतलब हमें और आपको इस बात को जल्दी से इस बात को सीख लेना है, समझ लेना है।
जी।
तीसरी बात, हमें वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत, अक्षय ऊर्जा जो कि सोलर लाइट, विंड लाइट, इनकी तरफ जल्दी से जल्दी जाना है।
जी।
क्योंकि जब हम और आप लोग,
बिल्कुल, हमें विकल्प ढूंढना है अपनी धरती को बचाने का।
हाँ बिल्कुल, जब हम और आप लोग ये जो बिजली हमारे भारत में जल रही है ये कोयला जलाने से आती है।
जी। जी।
अब जो थर्मल पावर प्लांट में कोयला जल रहा है तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसी गैस निकल रही है, वो जाके धरती को गर्म कर रही है।
जी।
यही कारण है इस साल हम लोगों ने अड़तालीस उनचास डिग्री सेल्सियस इतना भीषण गर्मी का सामना किया, क्योंकि ये बहुत बड़ी समस्या, हम आप इमेजिन नहीं कर सकते सुबह से शाम तक बिना ऊर्जा के अपने जीवन को।
जी। बिल्कुल।
अर्थात हमें ऊर्जा का उपयोग कम करना है, अपने घरों को ग्रीन हाउस की तरह बनाना है, मतलब उसमें हवा का एक प्रकार से रिसर्कुलेशन हो, कम से कम ऊर्जा का इस्तेमाल करें, दरवाजे की तरफ पढ़ने की टेबल और रख, रखें, कुर्सी रखें, जब ज़रूरत हो तभी बिजली का इस्तेमाल करें, जब नहीं हो बंद कर दें बिजली को।
जी।
और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हम लोगों को जितना जागरूक कर सकते करें, क्योंकि जागरूकता ही समस्त समस्याओं का हल है।
जी। बिल्कुल, जागरूक करने की ज़रूरत है, वरना हम अपनी धरती को विनाश की तरफ ले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। तो आज हम बात कर रहे थे पर्यावरण पे कि पर्यावरण को बचाना कितना ज़रूरी है, इसका हमारी सेहत पे कितना प्रभाव पड़ता है। अगर हम अपने पर्यावरण को नहीं बचाएंगे, हम जल को नहीं बचाएंगे, हम अपने वायु प्रदूषण जो हो रहा है अगर उसकी ओर ध्यान नहीं देंगे, बहुत ज़्यादा पेड़ नहीं लगाएंगे, तो उसका क्या कुछ दुष्परिणाम देखने को मिल सकता है। तो हम सभी को जागरूक होने की ज़रूरत है, साथ ही साथ इस ओर ध्यान देने की भी ज़रूरत है कि हमारे आसपास जो लोग हैं वो भी जागरूक हों, हमारे पर्यावरण को बचाएं ताकि इस धरती को सुरक्षित रखा जा सके। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।